मिस्तरी के कई महत्वपूर्ण उत्तरदाईत्व होते हैं जिने कार्यान्वित करने की आवशक्ता होती हैं सबसे पहले उन्हें यह जानने के लिए आर्किटेक्चर संभन्ती ड्रोईंग का अध्यायन करना होगा कि कहा पर आवशक्त दीबारों और ढाचों का निर्मान किया जाना है वे एक मेज पे आर्किटेक्चर संभन्ती ड्रोईंग रखते हैं दिशाक्मों निर्धार्यत करने के लिए संधर्प के रूप में कंपास का प्रयोग किया जाता है इसलिए आर्किटेक्चर संबंधी ड्रॉइंग पढ़ने के दौरान एक कमपास का होना अत्यांत अवशक है। इसके बाद वे दिन के काम के लिए अवशक मटीरियल की मात्रा का अनुमान लगाते हैं और यहाँ सुनिश्यत करते हैं कि वे उपलब्ध हो। वे उन सभी मटीरियल की गुणवत्ता की जाच करते हैं जिनकी दिन के लिए अवशक्त होगी। एक जिम्मेदार मिस्त्री केवल उच्च गुणवत्ता की मटीरियल का ही प्रयोग करेगा। ड्रॉइंग पढ़ने के बाद उन्हें यह जाचना होगा कि क्या माप सही है और निर्मान स्थल के अनुसार है। मापों को जाचने के बाद मिस्त्री दिवारों को बनाने के लिए अवशक उपकरणों का चयन करता है। कार्या आरम करने से पहले अपनी व्यक्तिगत सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए मिस्त्री अपने व्यक्तिगत सुरक्षात्मक उपकरणों की जाच करता है। इसके बाद मिस्त्री उन दिवारों के लिए मसाला तयार करता है जिने बनाया जाएगा। उपकरणों और मटेरियल की निर्धारित होने के बाद मिस्त्री योजना के अनुसार आवश्चक दीवार या धाचे का निर्मान करता है अब आपने मिस्त्री के कारियों के बारे में जान लिया है